हाय एवरीवन, फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप भी एक स्टूडेंट हो, ठीक है, अगर आप प्रिंटर के बारे में नहीं जानते तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप प्रिंटर के बारे में काफ़ी कुछ सीख सकते हो और जान सकते हो और आने वाले समय में आप इसे किसी को भी समझा सकते हो। आज का वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग रहेगा, लेकिन वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखेंगे प्रिंटर की परिभाषा, ठीक है। वह इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो कंप्यूटर के सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में बदलने का कार्य करता है, ठीक है, प्रिंटर कहलाता है। प्रिंटर कंप्यूटर से जुड़कर उससे प्राप्त जानकारी को कागज़ पर छापता है। कागज़ पर आउटपुट की इस प्रति को हार्ड कॉपी कहा जाता है। यह कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? प्रिंटर को इसके प्रिंटिंग मेथड के आधार पर दो वर्गों में वर्गीकृत कर सकते हैं, जो इस प्रकार है। पहला है इंपैक्ट प्रिंटर और दूसरा है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो हम लोग देखेंगे इंपैक्ट प्रिंटर, ठीक है, फुल एक्सप्लेन के साथ। इंपैक्ट प्रिंटर के द्वारा पेपर पर प्रिंटिंग करने के लिए इंक रिबन का प्रयोग होता है। इंक रिबन के प्रयोग से पेपर पर प्रभावी छपाई होती है। यह टाइपराइटर की तरह कार्य करता है और सामान्य प्रिंटर के तुलना में अधिक आवाज़ करता है। इस तरह के प्रिंटर में छोटे-छोटे पिन या प्रिंट हेड होता है, जिस पर अक्षर बना होता है, जो कि इंक रिबन के साथ पेपर से संपर्क कराया जाता है, जिसके बाद अक्षर पेपर पर अपना छाप छोड़ देता है। इसी तरह पेपर पर प्रिंटिंग होता है। इंपैक्ट प्रिंटर एक बार में सिर्फ एक कैरेक्टर या लाइन को प्रिंट कर सकता है। अब अन्य प्रिंटर के मुकाबले सस्ते होते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर का निम्नलिखित उदाहरण है। पहला है dot matrix printer, दूसरा है डेजी व्हील प्रिंटर और तीसरा है लाइन प्रिंटर। चलिए इन्हें भी विस्तार से जानते हैं। पहला देखेंगे dot matrix printer, ठीक है। Dot matrix printer impact printer का एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। इसमें छोटे-छोटे पिन की पंक्ति होती है। यह पिन रिबन पर प्रहार करता है। जब ये पिन रिबन पर प्रहार करता है तब डॉट्स का समूह मैट्रिक के रूप में पेपर पर पड़ता है, जिसके फलस्वरूप पेपर पर प्रिंटिंग होती है। यह पेपर पर मुहर लगाने जैसा कार्य करता है, ठीक है। dot matrix printer एक धीमी गति का प्रिंटर है जो एक बार में सिर्फ एक कैरेक्टर को प्रिंट कर सकता है, ठीक है। दूसरा है daisy wheel printer.
days wheel printer से प्रिंटिंग के लिए प्लास्टिक के पहियों का उपयोग किया जाता है। यह पहिया दिखने में गुलबहार का फूल, ठीक है, डेजी फ्लावर जैसे होता है, इसलिए इस प्रिंटर को डेजी व्हील प्रिंटर कहा जाता है। इस प्रिंटर के पहिए के प्रत्येक पंखुड़ी पर अक्षर उभरा होता है। प्रिंटर में एक मोटर भी लगा होता है जो पहियों को तीव्र गति से घुमाने का कार्य करता है। जब सही अक्षर पेपर के सही स्थिति पर आती है तब हैमर या प्रिंट हेड के द्वारा प्रहार होता है, जिसके फलस्वरूप अक्षर पेपर पर छाप छोड़ देता है। डेजी व्हील प्रिंटर एक सेकंड में लगभग 10 से 75 अक्षर छाप सकता है। ठीक है, अगला है लाइन प्रिंटर। लाइन प्रिंटर एक तरह का इंपैक्ट प्रिंटर है, ठीक है, जिसमें अधिकांश इंपैक्ट प्रिंटर का उपयोग होता है। यह तीव्र गति से कार्य करता है। इसकी गति, ठीक है, लाइन पर मिनट, ठीक है, एलपीएम में मापी जाती है। यह एक समय में पूरी पंक्ति को पेपर पर छाप सकता है। ठीक है, लाइन प्रिंटर निम्न टाइप की होती है। ठीक है, पहला है ड्रम प्रिंटर, दूसरा है चैन प्रिंटर और तीसरा है बैंड प्रिंटर। अब देखेंगे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। ठीक है, इसको भी पूरा एक्सप्लेन में देखेंगे, ठीक है, इसके भी प्रकार को। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक है, वह प्रिंटर जिससे प्रिंटिंग के लिए इंक रिबन पेपर के ऊपर प्रहार नहीं करता है वह नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाता है। जैसे कि अब आपको पता चल ही गया होगा कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर बिल्कुल उल्टा होता है। ठीक है, क्योंकि इम्पैक्ट प्रिंटर में इंक रिबन पेपर पर प्रहार के प्रिंटिंग करता था, लेकिन इससे उसका प्रयोग नहीं होता है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में प्रिंटिंग के लिए किसी भी स्प्रे या फिर इलेक्ट्रॉनिक तकनीक का प्रयोग किया गया है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के द्वारा उच्च गुणवत्ता वाले अक्षर व ग्राफिक्स का प्रिंटिंग कर सकते हैं। यह इम्पैक्ट प्रिंटर से महंगे भी होते हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का निम्नलिखित उदाहरण होता है। ठीक है, लेज़र प्रिंटर है, फोटो प्रिंटर है, enkjet printer है, पोर्टेबल प्रिंटर है, मल्टी फंक्शनल प्रिंटर है, थर्मल प्रिंटर है। तो चलिए इन्हें भी विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले देखेंगे लेज़र printar क्या है। लेज़र प्रिंटर एक प्रमुख प्रकार है जिसे कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है। यह प्रिंटर आजकल सर्वाधिक लोकप्रिय है क्योंकि यह प्रिंटर हाई क्वालिटी कैरेक्टर और ग्राफिक्स अपेक्षाकृत तेजी से छापने में सक्षम होता है। इसका उपयोग लगभग 1970 के दशक से होता आ रहा है। इस प्रिंटर में फोटोकॉपियर टेक्नोलॉजी का उपयोग कर प्रिंटिंग होता है। दूसरा है फोटो printer क्या है।
फोटो प्रिंटर एक रंगीन प्रिंटर है जो कि लैब की क्वालिटी फोटो पेपर पर छापते हैं। इसका उपयोग डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए किया जा सकता है। इन प्रिंटर के पास अधिक संख्या में नॉलेज होता है। कुछ फोटो प्रिंटर में मीडिया कार्ड रीडर भी होता है। अगला देखेंगे enkjet printer, ठीक है। enkjet printer भी आजकल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। यह प्रिंटर इंक की टीनी ड्रॉप्स को स्प्रे कर पेपर पर कैरेक्टर और ग्राफिक्स को प्रिंटिंग करता है। इंक ड्रॉप्स को स्प्रे करने के लिए इंक कार्ट्रिज का उपयोग किया जाता है। कार्ट्रिज में इंक को संग्रहित रखा जाता है। कई प्रकार के रंगों को डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए कार्ट्रिज होता है, ठीक है। अगला है पोर्टेबल प्रिंटर, ठीक है। वह इंकजेट या थर्मल प्रिंटर जो छोटे व कम वजन वाले होते हैं पोर्टेबल प्रिंटर कहलाते हैं। इसे लेकर यात्रा किया जा सकता है। इसके जरिए आप यात्रा के समय कभी भी लैपटॉप से प्रिंट निकाल सकते हैं। यह इतना छोटा होता है कि यह ढोने व कहीं ले जाने में आसान और सहज होता है, लेकिन यह सामान्यतः इंकजेट के मुकाबले महंगे होते हैं। इसकी प्रिंटिंग गति भी धीमी होती है। अगला है मल्टी फंक्शनल प्रिंटर, ठीक है। ऐसा प्रिंटर जिसके जरिए किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के अलावा स्कैन और फैक्स करने की सुविधा होती है, मल्टी फंक्शनल प्रिंटर कहलाता है। इसे मल्टी फंक्शनल डिवाइस भी कहा जाता है। यह एक ऐसा डिवाइस होता है जिसके द्वारा कई डिवाइस के कार्य किए जा सकते हैं, ठीक है। और इसके प्रिंटर में लेज़र या इंकजेट तकनीक का उपयोग या फिर प्रयोग होता है। इसे ऑल इन वन प्रिंटर भी कहते हैं। अगला है थर्मल प्रिंटर। थर्मल प्रिंटर में एक ऐसी तकनीक का इस्तेमाल होता है जो वाक्स आधारित रिबन के जरिए अक्षर या प्रिंट किया जाता है। इस प्रिंटर से प्रिंटर से किया गया प्रिंट ज़्यादा देर तक नहीं रहता, कुछ समय बाद खुद व खुद प्रिंट मिट जाता है। इस तरह का प्रिंटिंग मशीन का इस्तेमाल एटीएम या अन्य रिसिप्ट बनाने के लिए होता है। तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।